Hello everyone, I am Neelam makeover. आज हम आपको एक लाइट मेकअप बता रहे हैं गाइस, ध्यान से देखिएगा, वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, बीच में स्किप मत कीजिएगा, वरना आपको ये स्टेप बाय स्टेप मेकअप समझ में नहीं आएगा। बहुत प्यारा लुक आया था इनका और बहुत प्यारी लग रही थी ये। और इनका जो हमने मेकअप किया है वो winter makeup है और काफ़ी अच्छे तरीके से इनके फेस पे हमें ग्लो लाना था। तो देखिए हमने क्या क्या किया है। हमने सबसे पहले यहाँ पर क्लींजिंग टोनर कर लिया था। अब मैंने लॉरियल का मॉइस्चराइज़र लगाया है इनको। विंटर के मौसम में आपको मॉइस्चराइज़र का विशेष रूप से ध्यान रखना है, ताकि अगर रफनेस ज़्यादा है, ड्राइनेस ज़्यादा है तो उसको हम मॉइस्चराइज़र लेके अच्छे से मसाज करेंगे फेस पर। ये देखिएगा, क्योंकि इनके इनका जो स्किन थी वो ज़्यादा ड्राई थी, बहुत ज़्यादा ड्राई थी और रफ़ भी थी। तो इस करके हमने यहाँ पर अच्छी तरीके से लॉरियल का मॉइस्चराइज़र यूज़ किया है। इसके बाद मैंने यहाँ पर क्या किया है, लॉरियल की एक हमने मेकअप क्रीम ली है, जो अगर किसी की स्किन ज़्यादा ड्राई होती है हम वहाँ पर इसको यूज़ करते हैं। बहुत ही अच्छी क्रीम है और इससे ग्लो बहुत अच्छा आता है। तो लॉरियल की क्रीम मैंने, ये मेकअप क्रीम है एक, जो ग्लोइंग क्रीम के नाम से भी हम उसे कह सकते हैं, काफ़ी बेस्ट है। तो मेकअप में आप इसको ज़रूर यूज़ कीजिएगा, इसका रिज़ल्ट काफ़ी अमेजिंग है गाइज़। तो अब हमने यहाँ पर क्या किया है, अच्छी तरीके से मॉइस्चराइजर करने के बाद मैंने ये लॉरियल का ही ग्लोइंग क्रीम इनको लगाया है और इनको इनको अच्छी तरीके से आप ब्लेंड करेंगे। फिर इसके बाद मैंने यहाँ पे लॉरियल का ही प्राइमर यूज़ किया है। आज मैंने जो मेकअप किए हैं ज़्यादातर लॉरियल के प्रोडक्ट ही यूज़ किए हैं। यहाँ पर प्राइमर अच्छी तरीके से ब्लेंड करने के बाद, अप्लाई करने के बाद फिंगर की मदद से ब्लेंड करना है आपको। और आपका जो ब्लेंड करने का तरीका है वो बहुत इजीली होना चाहिए, ज़्यादा हार्ड हाथ से आप नहीं करेंगे। तो यहाँ पर हमने अब किया है, सुप्रा का लिया है मैंने थ्री ज़ीरो थ्री, जो चेहरे चेहरे का इन पे जो भी प्रॉब्लम है उसको दूर करने के लिए, डार्कनेस है, कोई भी पिगमेंटेशन है चेहरे पर, उसको हम क्या करेंगे, उसको दूर करने के लिए थ्री ज़ीरो थ्री यूज़ किया है। ये सुप्रा का किया है मैंने, विंटर का मौसम है तो आपको सुप्रा करना है, ये मैंने आपको बताया भी होगा। डर्मा करना है आपको समर के मौसम में। तो अब हमारा विंटर है तो इसलिए हमने यहाँ पर सुप्रा थ्री ज़ीरो थ्री यूज़ किया है। माउथ के अराउंड आँखों के नीचे काले घेरे हैं काफ़ी इनके, और माउथ के अराउंड इनके ब्लैकनेस भी थी। तो इसको अप्लाई करने के बाद अब मैंने यहाँ पे देखिए, ये मैंने यहाँ पर कलर, जो इनका कलर टोन है उससे मैच करते हुए मैंने यहाँ पर वेस वेस लिया है। तो यहाँ पर जो है इनका जो टोन है वो डी फाइव था, तो डी फाइव मैंने इन, इनका कलर टोन सबसे पहले लगाया है। अगर डायरेक्टली आप फेयर कलर लगा देंगे, अपने टोन से फेयर कलर लगा देंगे, तो वो क्या हो जाएगा, चेहरा आपका ग्रे हो जाएगा। ज़्यादा आपको डायरेक्ट एक बार एक साथ फेयर नहीं लगाना है, सबसे पहले आपको कलर टोन लगाना है जो डी फाइव था, इनका कलर टोन था डी फाइव, तो मैंने वो यहाँ पर इनको लगाया है।
जिससे कि इनका जो कलर है वो ज़्यादा वाइट ना हो और ज़्यादा ग्रे ना हो तो आपको कलर कैरेक्टर का ज़रूर ध्यान रखना है। अब इसके बाद मैंने यहाँ पर क्या किया है, डी फाइव लगाने के बाद फॉर एवर का मैंने सेवन नंबर लिया है, जो इनके कलर टोन से टू टोन फेयर था। तो आपको पहले कलर टोन लगाना है, उसके बाद फेयर कलर यानी कि टू टोन फेयर कलर लगा देना है, जिससे कि आपका ग्लो बहुत अच्छा आएगा, अमेजिंग आएगा। तो मैंने यहाँ फॉर एवर का फाउंडेशन लिया है, फॉर एवर का सेवन नंबर फाउंडेशन मैंने लिया है और यहाँ पर टू टोन फेयर इनका आ गया था कलर और काफ़ी अच्छा इनका जो ग्लो है और ज़्यादा धोपा थापी मैंने नहीं की है, बहुत अच्छा ग्लो भी आया था और इनका जो बेस बन के हमारा तैयार है। अब हमें इसे सेट करने के लिए मैंने यहाँ कलर बार का कॉम्पैक्ट लिया है, बहुत अच्छा है ये कॉम्पैक्ट भी। फॉर एवर का भी मैं यूज़ करती हूँ, फॉर एवर का भी मैंने यूज़ किया था, वो भी काफ़ी अच्छा है, बट मैंने यहाँ इस बार कलर बार का यूज़ किया है, ये भी काफ़ी बेस्ट है। विंटर के मौसम में ये काफ़ी बेस्ट है। और ये अच्छी तरीके से मैंने इनको सेटिंग यानी कि सेटिंग पाउडर कह सकते हैं, फिक्सिंग पाउडर जो भी आप लगाना चाहें वो लगा सकते हैं, कॉम्पैक्ट पाउडर भी लगा सकते हैं, अदरवाइज़ जो आपके पास अवेलेबल हो आप वो यूज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने इनका बेस बना के तैयार कर दिया है। अब हम क्या करेंगे, ये देखिए आँखों के नीचे और ऊपर का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे कि आपको जो भी बेस बनाना है चेहरे का इक्वल बनाना है, यानी कि आपको ज़्यादा कहीं डार्क ज़्यादा कहीं लाइट नहीं करना है। अब हमारा बेस बनकर तैयार है। आईब्रो फिल करने के लिए मैंने यहाँ पे हुडा ब्यूटी की पैलेट ली है, जिससे मैंने ब्राउन एंड ब्लैक कलर लिया है और उससे अच्छी तरीके से इनकी आईब्रो फिल की है। ये मेरे नायका का ब्रश है, जो ब्लेंडिंग ब्रश है, काफ़ी अच्छा है, इससे ब्लेंडिंग काफ़ी अच्छी होती है। मैं ज़्यादातर इसी को यूज़ करती हूँ। ब्लेंडिंग करने के बाद मैंने अब यहाँ पे जो इनका कलर था, इनकी साड़ी का कलर था गोल्डन एंड रेड, तो पहले मैंने रेड का ब्लेंडिंग की है और जो कट क्रेज़ किया है वो गोल्डन का किया है। पहले आइवरी शेड ले लेंगे कट क्रेज़ करने के लिए। आप आइवरी शेड लिया है मैंने कट क्रेज़ करने के लिए, तो आइवरी शेड से पूरे इनके शेप बनाने के बाद इसको अच्छी तरीके से ब्लेंड किया है, क्योंकि आप बेस द्वारा या फाउंडेशन द्वारा शेप बनाएंगे, कट क्रेज़ बनाएंगे, तो उस पर क्या होता है, हमारा जो कट क्रेज़ उभर कर आता है। अब हमने इनको बीच का कट कट क्रेज़ दिया है आइवरी शेड के बाद, ये देखिएगा रेड और गोल्डन का हमें इन्हें टच देना है, जो इनकी साड़ी का कलर था वही टच हमने यहाँ पर दिया है। पहले अच्छी तरीके से आप एक शेप बना लेंगे, कट केस बना लेंगे अपना। कट केस बनाने के बाद आप उसको अच्छी तरीके से ब्लेंड कर लेंगे। अब हमने यहाँ पर कर, अब हम देखिए यहाँ पर क्या कर रहे हैं, ये करने के बाद हमें इसको कॉम्पैक्ट पाउडर से फिक्स कर दिया है।
ये हमने कॉम्पैक्ट पाउडर से फिक्स कर दिया है बेस के बाद अच्छी तरीके से, ताकि हमारा जो ये आ, हमने ये जो बेस बनाया है ये एकदम फिक्स हो जाए, अच्छी तरीके से वाटरप्रूफ हो जाए और केकी भी ना हो, इसमें पेचेस भी ना आए। अब ये देखिए गोल्डन हमने यहाँ पे कलर लिया है, गोल्डन कलर से हमने कट क्रेज किया है और फिर मैंने यहाँ पर लॉरियल का ही लाइनर लिया है। लॉरियल का लाइनर मैंने अप्लाई किया है। लेसिस लगाने से पहले आपको लाइनर अप्लाई ज़रूर करना है। और गोल्डन और रेड का ये इनका आई मेकअप बनके हमारा जो है तैयार हो गया है। तो ये देखिएगा आई मेकअप इनका सिंपल सोवर बहुत अच्छा लग रहा था, काफ़ी अच्छी भी लग रही थी ये, आप ध्यान से देख सकते हैं। ये देखिएगा ये हमारे जो भी मेकअप हैं ये पूरे रियलिटी के साथ दिखाई देते हैं। ये हम ऐसे फेक मेकअप आपको नहीं दिखाते हैं और हमारा कोई ज़्यादा आईफोन या डीएसएलआर कैमरा नहीं है जो लॉरियल जो हम कह दें कि ये हमारा काफ़ी अच्छा आईफोन है या डीएसएलआर कैमरा है। नॉर्मली फ़ोन रहते हैं हमारे और हमारे जो मेकअप होते हैं जैसे हमारे दिखाई देते हैं वैसे ही होते हैं। ज़्यादा हम इनमें फ़ेक चीज़ें नहीं दिखा सकते, जो हमारी रियलिटी है हम वही दिखाते हैं। तो आप देखिएगा बिल्कुल लाइट मेकअप था इनका, बहुत प्यारी लग रही थी और काफ़ी अच्छा इनका आई मेकअप हुआ था, काफ़ी पसंद भी आया था इनको। इनके साथ इनकी सिस्टर इन लॉ भी आई थी, बट उनके हम वीडियो नहीं बना पाए थे, इतना समय नहीं था, काफ़ी मेकअप थे उस दिन हमारे पास। अब हमने लेसिस इनको अप्लाई कर दी है और यहाँ पर हमने निविया का लिप बाम लगा दिया है। निविया का लिप बाम लगाने के बाद इसको अच्छी तरीके से इन्होंने मर्ज कर लिया है। अब हम क्या करेंगे कि इतना इनका जो हमने आई मेकअप अभी इनका पूरा कंप्लीट नहीं हुआ है। फिर मैंने फॉर एवर का ब्लशर लिया है। ब्लशर काफ़ी लाइट लगाया था मैंने इनको, ज़्यादा डार्क हैवी नहीं लगाया था। ब्लशर का ब्लशर लगाने के बाद मैंने इनको अच्छी तरीके से यहाँ पे हाइलाइटर भी दिया था। ये देखिएगा मैंने पीच लाइट पीच कलर का ब्लशर इनको दिया था क्योंकि इन्हें ज़्यादा हैवी मेकअप नहीं चाहिए था, बट इनको अपना मेकअप काफ़ी पसंद आया था, काफ़ी अच्छी भी लग रही थी ये और इनकी सिस्टर इन लॉ भी काफ़ी अच्छी लग रही थी। ब्लशर अप्लाई करने के बाद अब हमें क्या करना है, अब हम यहाँ पर हाईलाइट अप्लाई करेंगे। तो हाईलाइट का विशेष रूप से ध्यान रखेंगे, आईब्रोज़ के जो नीचे वाला हाईलाइट पॉइंट होता है वहाँ पर भी ज़रूर लगाएंगे, वहाँ पर ब्रश की हेल्प से लगाएंगे। और मैं देखिए लगा रही हूँ वहाँ पर ब्रश की हेल्प से लगा रही हूँ और जो हम चिन पर, फोरहेड पर, नोज़ पर लगाएंगे और चिक पर लगाएंगे वो मैं फिंगर की मदद से लगाऊंगी, क्योंकि मुझे हाइलाइटर फिंगर की मदद से लगाना ज़्यादा अच्छा लगता है, ब्रश से नहीं। ये देखिएगा जहाँ जहाँ आपके हाईलाइट पॉइंट है वहाँ पर आप क्या करेंगे, हाइलाइटर लगा देंगे।
फेस इनका बहुत छोटू सा था, बहुत प्यारी सा जो इनका फे, फेस कट था बहुत प्यारा सा था, जो हमें यहाँ पर काउंटिंग की ज़रूरत नहीं थी, नीड नहीं थी यहाँ पर ज़्यादा। नोज़ देखिए बिल्कुल शार्प है, कोई ज़्यादा हमें यहाँ करें हम नोज़ की या चिक की काउंटिंग करें तो हमें हमें नहीं लगी नीड, तो हमने यहाँ पर काउंटिंग नहीं की थी। अब मैंने फॉरएवर की किट से इनको लिप शेड दिया है। लिप शेड देने के बाद अब हमने इसके ऊपर ये देखिए लिप शेड देने के बाद आइज़ ओपन की है इनकी। ओपन करने के बाद ये देखिए नीचे जो वाटर लाइन का जो हिस्सा होता है उसको भी हम ब्लेंडिंग करेंगे, जिस कलर से शेडो लगाया था उसी कलर से वहाँ पर ब्लेंड कर देंगे। इनकी आंखों में काफ़ी पानी आ चुका था तो इस करके हमने इनको काजल बाद में दिया था। मैंने लगाया था बट पानी काफ़ी निकलने लगा था, इस करके हमने लास्ट में इनको काजल दिया था। अब ये हमारा ये देखिए फाइनल लुक है। मैंने फॉरएवर का ही मेकअप फिक्सर इनको दिया है। अब हमारा मेकअप फाइनल हो चुका है। ये हमारा फाइनल लुक है गाइस। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो मेरी वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरा ये मेकअप लुक कैसा लगा। Okay, bye bye.